नमस्कार दोस्तों समाधान यूटीब चैनेल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे दिमाग तेज करने के बारे में दोस्तों ये उपाय अगर आप करेंगे तो इससे आपका दिमाग जो है कम्पुटर से भी तेज दो रहेगा दोस्तों तो आईए जानते हैं दोस्तो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा मानसमन उसे ही मिलता है जिसका दिमाग सबसे चतूर होता है भगवान ने सभी को एक ही जैसा दिमाग दिया है अब ये हमारे हाथ में होता है कि हम उसको कितना और सार्प और एक्टिब बना सकते हैं और आपक या मतलब आपका सोभाव एक ऐसा इस पर बहुत सारा चीज निर्भर करता है दोस्तों तो दोस्तों आज हम जो है बताएंगे आपको पांच ऐसे तरीके के बारे में जिससे आपका लाइप में जो है अपने दिमाग को आप हमेशा सार्प और एक्टिव रख सकते हैं अपने तो दोस्तों आईए जानते हैं इस बारे में आईए बात करते हैं पहले उपाय कियों तो दोस्तों रोज कुछ न कुछ ब्याम करें हाँ दोस्तों लोगों के मन में ये धारना होती है कि रोज ब्याम करने से हमारा सरीर फीट रहेगा लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता का दिमाग हमेशा active रहेगा अब बात करते हैं दूसरे उपाई की रोज संगीत सुने या संगीत का बजाने का सौक रखें तो दोस्तों अपने दिमाग को तेज करने के लिए आप कोई भी music बजा सकते हैं और इसे आप सीख सकते हैं या उस पर उसे enjoy कर सकते हैं तो दोस्तों इससे आपका दिमाग काफी तेज होगा और दिमाग को relax करने में का भी काम ये करता है जिसके चलते पहले से भी बहतर तरीके से हमारा दिमाग काम करने लगता है और एक नए उर्चा का संचार होता है अब आते हैं तिसरे उपाई की योग तिसरे उपाई है दोस्तों वीड इससे अब गरें जाण करता है और इसे अपर दोस्तों एक बात कामेशा ध्यान ढखे ज़्यादा गेंड़ना भी सिखत नुक्सान पहुचा सकता है तो इससे आउंक पर असर परता है तो यह नहीं हो कि आप गेमी गेम खेलते रहे थोरी समय के लिए रोज खेल सकते हैं और दिमाग को जो है सारफ होने में मदद मिलेगी अब बात करते हैं तीसरे उपाई की ओर दोस्तों पड़ियाप्त मात्रा में नींद लें हाँ दोस्तों हर व्यक्ति को रोज साथार घंडे की नींद जरूर लेनी चाहिए नींद से क्या होता है कि हाली में प्राप जानकारी का अनुसार जो है यह जो है हमारे जो याद है मस्तिस्क में इसको इस्थिर करता है नींद से जो है आपको जो है शरीर में ठकान जो हुआ है सारा दिन का वो खतम होता है और नींद में ब्रेन को बहुत रेष्ट मिलता है और मस्तिस्क को यह नीं जो है रिचार्ज कर देती अब बात करते हैं पांच में उपाय की योग पर्याप्त मातरा में पानी पीयें हाँ दोस्तों मस्तिस्क को लगबाग 80% पानी से मिलना चाहिए क्योंकि हमारे सरीर में 80%-70% पानी होता है और मस्तिस्क में 80% पानी होता है तो अधिक समय तक पानी नहीं पीने से पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं पीने से मस्तिस के ठीक से काम नहीं करता है तो इसलिए जो है अच्छे दिमाग के लिए ज़रों से ज़्यादा पानी ना पिएंगे तो भी 7-8 ग्लाज डेली पानी पिएंगे तो आपका दिमाग हमें से एक्टिव और दुरुस्त रहेगा दोस्तों